हेलो बच्चों, तो आज हम pyq लेसन करंट इलेक्ट्रिसिटी देखेंगे। तो इसके जो PYQs है बच्चों, अ, कभी इजी कभी हार्ड इस तरह से आए हैं, तो आप पूरा वीडियो देखना। कोई एक आधा numerical आपको थोड़ा टफ लगे, टफ नहीं होते हैं बच्चों, आपके कंसेप्ट पे डिपेंड है कि आपके कंसेप्ट किस तरह से है, आपने दो साल किस तरह पढ़ा है physics को इलेवन ट्वेल्व में, तब जाके आपको numerical समझ में आते हैं। वरना आप एक दिन में आओगे कि मुझे एक दिन में numerical समझ में आए, ऐसा होता है बच्चों, आ सकते हैं आपको जो सिंपल सिंपल से numerical होते हैं वो, पर कुछ कुछ numerical ऐसे होते हैं जिसमें हमें एक से ज़्यादा फॉर्मूले यूज करना होते हैं। तो इस टाइम पे हमारी यही एग्जाम होती है कि हमारा जो हमारी जो स्टडी हुई है वो किस तरह की हुई है, हमारे कंसेप्ट कैसे हैं, कौन सा फॉर्मूला कब लगेगा, क्या गिवन है, कन्वर्जेंस क्या है। तो बच्चों ये आपको देखना है। तो बिल्कुल आप ज़्यादा लोड मत लो बच्चों, आपको एग्जाम पैटर्न पता ही है कि मैक्सिमम जो क्वेश्चन है वो दो मार्क के लिए ही पूछे जाते हैं। तीन मार्क के क्वेश्चन जो है बोर्ड एग्जाम में सिर्फ और सिर्फ कितने आते हैं बच्चों, ओनली फाइव। तो बाकी सारे जो numerical आपको आएंगे वो सारे टू मार्क्स आएंगे। हाँ, तो टू मार्क के लिए कोई आपकी जान थोड़ी ना लेगा, इजी ही numerical आने वाले हैं, तो डरो मत। चलो शुरू करते हैं बच्चों हमारा पहला numerical. तो देखो क्या है, two resistance X and Y in two gaps of a meter bridge gives a full point, null point sorry, dividing the wire in the ratio two S to three. अब बोल क्या रहा है कि मीटर ब्रिज में जो दो गैप होते हैं, अच्छे से समझ लो इसको कि मीटर ब्रिज का आपको अरेंजमेंट पता ही है बच्चों। मीटर ब्रिज में क्या होते हैं, हम दो गैप लेते हैं। जो हमारा इस तरह का लेफ्ट गैप है, इनका बोलना है कि वो एक्स है, और एक जो हमारा राइट गैप रहेगा वो राइट गैप यहाँ पे हमारा क्या है बोलते हैं वाई है। चलो हमारे दो गैप यहाँ पे पूरे हो गए। अब आगे क्या है कि नीचे आपको पता है कि ये जो है, ये जो टू गैप है हमारे, अब नीचे काय को रहते हैं, अटैच रहते हैं, एक हमारे पोटेंशियोमीटर वायर को अटैच होते हैं, ठीक है। अब जो नल पॉइंट यहाँ मिलता है हमको बच्चों, वो इसके सेंटर में मिलता है, ओके। तो इधर की जो लेंथ है उसको हम एल एक्स बोलते हैं, और इधर की जो लेंथ है हम उसको एल वाई बोलते हैं। तो बच्चों अब आपको यहाँ पे यही याद रखना है कि इसका फॉर्मूला क्या है मीटर ब्रिज में। तो मीटर ब्रिज का जो फॉर्मूला होता है वो X upon Y is equal to L X upon L Y, ठीक है। मतलब ये वाला रेजिस्टेंस डिवाइडेड बाय ये और ये वाली लेंथ डिवाइडेड बाय ये लेंथ होती है, ये जनरल फॉर्मूला है। अब इस तरह यहाँ क्या दिया है बच्चों, ऐसे हम बनाएंगे। तो सबसे पहले क्या पूछा है कि दिया है हमको कि दो जो है गैप वो एक्स वाई है और वो डिवाइड हुए रेशियो में टू बाय थ्री, मतलब टू एस टू थ्री। तो हम लिख देंगे कि X upon Y is equal to हमारा है टू बाय थ्री। इस इक्वेशन को हम एम्प्लाइज करके वाई इधर भेज देंगे तो हमारे पास एक्स इज इक्वल टू हो जाएगा टू बाय थ्री वाई।
ये क्यों कर रहा हूँ आपको आगे समझ में आएगा बच्चों। If each resistance is increase by thirty ohm, अब हर रेजिस्टेंस में तीस ओम बढ़ा दो, यहाँ एक्स था तो अब एक्स प्लस थर्टी कर दो बोलते हैं, और यहाँ वाई था तो इसको वाई प्लस थर्टी कर दो, तब इसका जो रेशो रहेगा, पहले जो टू एस टू थ्री था वो अब हो गया फाइव एस टू सिक्स। तो अब हमारा इक्वेशन क्या बनेगा बच्चों, x plus thirty divided by y plus thirty और इज इक्वल टू अब क्या आएगा हमारा फाइव बाय सिक्स। तो पूछा गया है आपको एक्स और वाई की वैल्यू। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे बच्चों, जहां पे भी हमारा एक्स है वहां हम ये टू बाय थ्री वाई की वैल्यू पुटअप कर देंगे। आपका मैथमेटिक्स बहुत स्ट्रांग है, आपको साइमल्टेनियस इक्वेशन या फिर सिंप्लीफिकेशन आता है। अब देखिए हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे और एक्स और वाई की वैल्यू निकालेंगे। अब physics का काम खत्म हो गया, यहाँ से शुरू हो गया मैथ का काम। मैथ है जो कि हमारा पीछा नहीं छोड़ेगा बच्चों। देखो वन, ये हो गया हमारा टू बाय थ्री, ये हो गया आपका वाई, एक्स की वैल्यू पुटअप की यहाँ से, plus thirty divided by y plus thirty is equal to five by six. चलो अब ये जो डिनोमिनेटर है बच्चों इधर भेज दो और सिक्स को इधर भेज दो, तो क्या होगा, सिक्स इधर आ जाएगा आपका in bracket two by three y plus thirty, okay, और इज इक्वल टू क्या है आपका five in bracket y plus thirty. हमने इधर इसको शिफ्ट कर दिया, सिक्स को इधर भेज दी। चलो अंदर मल्टीप्लाई करो, क्या हो जाएगा, six into two by three, तो अ, यहाँ, यहाँ पे बच्चों दो से डिवाइड होगा, थ्री टू ज़ा सिक्स और टू इंटू टू फोर, तो ये हो गया आपका four y plus six into thirty कितना होगा, one eighty is equal to five से मल्टीप्लाई करो अंदर, five y plus five into thirty कितना हो जाएगा, वन फिफ्टी। चलो अब सिंप्लीफाई करेंगे बच्चों में इसको और हमारे आंसर बनाएंगे। तो करो सिंप्लीफाई, क्या आंसर बनेगा बताओ। तो सबसे पहले आप इसको सिंप्लीफाई कर दो, क्या दिख रहा है आपको, ये जो फाइव है, ठीक है, ये फोर को इधर भेज देंगे हम और ये वन फिफ्टी को इधर भेज देंगे, तो क्या हो जाएगा आपका one eighty minus one fifty is equal to five y minus four y. तो कितना हो गया ये थर्टी, और फाइव में से आपका फोर गया, कितना बचा सिर्फ वाई। तो आपकी वाई की वैल्यू कितनी आ गई, थर्टी आ गई बच्चों। तो that is y is equal to आपका थर्टी यूनिट, यहाँ से लिखना, यही मार्क आपके इजी वाले हैं जो चले जाएंगे, यूनिट यहाँ से लिखना है आपको। That is y is equal to आ गया थर्टी। अब एक्स चाहिए तो कोई भी इक्वेशन में आप पुटअप कर दो, यहाँ पुटअप कर दो सिंपली। देयरफॉर आपका एक्स इज इक्वल टू क्या बन जाएगा, टू बाय थ्री वाई है ना, तो वाई की वैल्यू पुटअप कर देंगे तो टू बाय थ्री थर्टी। चलो थ्री को थर्टी से डिवाइड करो, थ्री टेन था थर्टी, और टेन इंटू टू कितना हो गया बच्चों, ट्वेंटी ओहम। तो भैया दूसरा भी वैल्यू हमारा मिल गया, that is x is equal to twenty ohm. कितना इजी numerical है बच्चों, पर कब है जब आपको कंसेप्ट मालूम है। तो चलिए अब अगले numerical की ओर देखेंगे।
तो ये वाला जो numerical है बच्चों, ये थोड़ा सा आपको अच्छे से समझना है, बाकी एकदम सिंपल सा फॉर्मूला यहाँ लगेगा, पर इंपॉर्टेंट है कि आपको समझना है पहले। चलो तो समझ लो पहले क्या है numerical, क्या दिया है हमको, क्या पूछा है और कौन सा फॉर्मूला लगाना है। बहुत से बच्चों को प्रॉब्लम यही है कि सर हमको क्वेश्चन से ये नहीं समझ में आता है कि पूछा क्या है, या अगर पूछा ये समझ में आ गया तो फिर फॉर्मूला कौन सा अप्लाई करना है, तो सबके सोल्यूशन बताएँगे। चलो तो EMF of cell is balance by length. यहाँ पे लेंथ दी है बच्चों आपको, कितनी है लेंथ, ये है आपकी लेंथ एल थ्री ट्वेंटी। कुछ टेंशन नहीं लेने का बच्चों, एक एक स्टेप आगे बढ़ना है अगर आपको numerical सॉल्व करना है तो आगे का आगे देखेंगे। चलो, when a cell is shunted by resistance, अब सेल को हमने शंट किए, कितने रेजिस्टेंस से किए, तो फिफ्टी ओहम से। आगे बढ़ो, balancing length is reduce by twenty centimetre. अब देखो इतना तो इंग्लिश आता है हमको, रिड्यूस बोला है तो कम होगा कितने से, ट्वेंटी से। तो भैया कहाँ से कम हुआ ट्वेंटी, पहले कितना था थ्री ट्वेंटी, उसमें से ट्वेंटी कम हो गया, तो अब जो नई लेंथ आई आपकी वो थ्री ट्वेंटी में से ट्वेंटी कम हो गई, थ्री ट्वेंटी में से ट्वेंटी कम हो गई तो कितनी बची भैया, थ्री हंड्रेड सेंटीमीटर। अब दो दो लेंथ है भाई, तो ये भी एल है ये भी एल है, कंफ्यूज हो जाएगा, इसलिए इसको वन लिख देंगे, इसको टू लिख देंगे, आसान काम है। अब चलो आगे, find internal resistance of cell. अब आपको इस गिवन पे तो समझ में आ गया कि चैप्टर करंट इलेक्ट्रिसिटी है, और इंटरनल रेजिस्टेंस का इस चैप्टर में एक ही तो फॉर्मूला है। थोड़ा आप दिमाग पे जोर दोगे, ज्यादा मत दो तो थोड़ा दो, आपको वो फॉर्मूला याद आना चाहिए कि इंटरनल रेजिस्टेंस का जो फॉर्मूला है small R is equal to capital R in bracket, याद आ रहा है क्या, गेस करो बोला जल्दी बताओ, किसी को याद आ रहा हो तो सोच लो क्या फॉर्मूला है वो। हाँ यस यस बराबर L one on L two minus one. अब क्या है भाई, वैल्यू पुटअप करना है और आंसर बनाना है। तो आर की वैल्यू कितनी है fifty in bracket L one कितना है आपका three twenty divided by three hundred. बहुत से बच्चों के माइंड में आ रहा होगा कि सर यहाँ तो सेंटीमीटर था, हर बार आप करते हो कन्वर्जन, आज क्यों नहीं किया। अरे भाई यहाँ पे लेंथ का डिवीजन है तो वो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, कन्वर्जन कैंसिल ही होने वाला है, इसलिए हमने रहने दिए। यहाँ पे रेशो है दोनों का, तो आप यहाँ भी कन्वर्जन करोगे तो ऊपर भी <clears throat> टेन का पावर माइनस टू आएगा, नीचे भी माइनस टू आएगा, कैंसिल होने वाला है, तो यहाँ जरूरत नहीं थी उसकी। चलो आगे, अब क्या है, अब यहाँ पे आपको इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना है। चलो फिफ्टी इन ब्रैकेट क्या होगा, three twenty minus three hundred into one, three hundred, cross multiply कर रहे हैं और डिवाइडेड बाय आएगा थ्री हंड्रेड। चलो यहाँ देखो ये हमने एक जीरो इसके साथ कैंसिल कर दिए, ओके। अब क्या बचा भाई ऊपर, फाइव इंटू थ्री ट्वेंटी में से थ्री हंड्रेड गए तो कितना बचा भाई, ट्वेंटी अपॉन थर्टी। चलो किसका कितने से डिवाइड हो रहा है देख लो आप फटाफट, ये जीरो फिर इसके साथ कैंसिल कर दिया मैंने। अब कितना बचा आपका, फाइव इंटू टू हो गया ten by three. Ten by three तो सबको आना चाहिए कैलकुलेशन, कितना आएगा three point three three three. Okay, और यूनिट क्या रहेगा भाई, इंटरनल रेजिस्टेंस है, यहाँ आर डिस्टेंस रेडियस नहीं है भाई, नहीं तो आप क्या करोगे यहाँ पे यूनिट मीटर लिख के आओगे और हाफ मार्क दे दोगे उनको फ्री में। तो पढ़ना ना, इंटरनल रेजिस्टेंस है वो आर, तो यहाँ यूनिट क्या रहेगा रेजिस्टेंस का ओहम। ये भी मार्क्स हमारे हो गए पक्के। देखो है कि नहीं सिंपल numerical. अब चलो बच्चों आगे चलो नेक्स्ट numerical की ओर। अब यहाँ पे आपको क्या पूछा है, ये थोड़ा सा बच्चों कंसेप्चुअल numerical है, एक दो कंसेप्ट से लग यहाँ पे मतलब एक्स्ट्रा यहाँ पे लगने वाले हैं। तो भाई चलो कहाँ गए, इधर है हाँ। तो इसमें बच्चों थोड़े से कंसेप्ट, आप डायग्राम अगर इसकी बना लोगे बच्चों तो आपको ये बहुत आसान जाएगा। अरे भाई डायग्राम कितना भारी काम है, नहीं है इतना भारी, थोड़ा इजी है। देख लो कैसे डायग्राम बनाएँगे। Two cell of E M M, अब दो सेल है ना भाई, और कैसे कनेक्ट है सीरीज में कि पैरेलल है, देखो बोला आगे कहाँ है, आर कनेक्टेड इन पैरेलल। चलो भाई पैरेलल है, दो सेल है। तो पहला सेल, सेल तो बना के आएँगे ना भाई, एक पॉजिटिव एक निगेटिव, ये हो गया दूसरा सेल बना लिया। ये कितना है, फोर वोल्ट वाला है और ये टू वोल्ट वाला है। ओके, अब सेल है, ओके कनेक्ट कर दी। कुछ इनको लगाएगा internal resistance, having respective internal resistance, दोनों को इंटरनल रेजिस्टेंस है। पहले का कितना है इंटरनल रेजिस्टेंस, स्मॉल are से दिखाते हैं हम, पहले का वन ओहम है और नीचे दूसरे का है भैया टू ओहम। ठीक है, कनेक्ट कर दिए। देखो कितना आसान है, सब यहीं दिया है। Is in so to send current in same direction through an external resistance of five ohm. अब भाई एक्सटर्नल रेजिस्टेंस भी है इनके पैरेलल कॉम्बिनेशन को, तो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस बना लेंगे हम इस तरह। ये बन गया हमारा एक्सटर्नल रेजिस्टेंस जो हम दिखाएँगे फाइव ओहम से। और find the current through external resistance. अब ये एक्सटर्नल रेजिस्टेंस से जाने वाला करंट निकालना है। तो सबसे पहले आपको इस टाइप के numerical सॉल्व करना है, तो आपको डायरेक्शन देना है, किरचॉफ सेकंड लॉ यूज करना है, थोड़ा कंसेप्ट है यहाँ पे। तो चलो, तो हम यहाँ पे पहले नाम दे देते हैं। तो शुरुआत आप कहाँ से करते हो, देखो मैं यहाँ से कर रहा हूँ, ये पॉइंट मेरा ए है, ये दूसरा पॉइंट मैं बी बोल रहा हूँ, ये तीसरा पॉइंट सी, ये चौथा पॉइंट डी, ये पांचवा मेरा हो गया ई, फिर ये वाला हो गया एफ। आप नीचे जा रहे हो कि ऊपर जा रहे हो? आप पे पहले ऊपर जाके नीचे आएँगे। एफ के बाद क्या आएगा, जी, फिर ये एच। अब आई है ना, आई मत दो क्योंकि आई हमारा करंट भी रहने वाला है ना। आई के आगे चले जाओ, जे, और ये हमारा लास्ट वाला हो गया के पॉइंट। सबको नाम दे दिया हमने। अब करंट की डायरेक्शन देना है बच्चों, तो करंट हमेशा पॉजिटिव से निगेटिव फ्लो होगा। ऊपर का जो है इसको हम पहला करंट बोलेंगे I one, ठीक है, ये यहाँ से फ्लो हो रहा है। ये दूसरा करंट यहाँ से जो निकल रहा है इसको हम आई टू बोलेंगे। अब ये दोनों मिलके यहाँ जंक्शन पे आ गए। किरचॉफ का पहला लॉ बोलता है कि यहाँ दोनों की एडिशन होंगी और ये नीचे दोनों मिलके जाएँगे।
ठीक है, I one plus I two, और ये बन गया मिलके हमारा आई जो हमको निकालना है। और फिर से यहाँ तक के ये आई है, अब यहाँ से फिर से डिवाइड होगा तो यहाँ ऊपर कौन जाएगा, I one जाएगा, और नीचे कौन जाएगा तो आई टू जाएगा। इस तरह बच्चों आपको ये करंट की डायरेक्शन सबसे पहले देने देते आना चाहिए, तभी आप ये numerical को सॉल्व कर पाओगे। तो चलो शुरू करते हैं अब numerical को सॉल्व करना। डायग्राम तो बन गई, हमको क्या करना है, दो बार इसमें किरचॉफ का सेकेंड लॉ अप्लाई करना है, तभी आप आई बना पाओगे। तो आपको दो लूप चूज करना है, एक ये जो वाला है ना, ये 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 वाला, ये मेन जो आपको दिख रहा है ना, H A J K F G, एक बार इसमें किरचॉफ सेकंड लॉ लगाना है, और एक आपके पास अब चॉइस है, आप ये पूरा बाहर बाहर वाला ले सकते हो, एच से स्टार्ट स्टार्ट करो, ए बी से होते हुए जाओ, इधर ई के बाद एफ से ऊपर जी पे आ जाओ, ऊपर वाला ले लो, या फिर आप सिंपल वाला या नीचे नीचे वाला ले लोगे। ए से स्टार्ट करोगे, B C D E F, और अब ये नीचे चले जाओगे, के जे और ए पे कंप्लीट करोगे। तो चलो ऐसा समझ में नहीं आएगा आपके, अपन करके देखेंगे। तो सबसे पहले हम अप्लाई करेंगे by Kirchhoff's second law in close loop. Kirchhoff second law हमेशा क्लोज लूप में अप्लाई होता है। कौन सा अप्लाई करेंगे हम, पहले ये अंदर वाला अप्लाई कर देंगे। तो हम इसको नाम देंगे, कहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं आप पर डिपेंड है बच्चों, मैं ए से स्टार्ट कर रहा हूँ और ए पे खत्म करूंगा। ए जे, देखो आप कहाँ है पॉइंट, के एफ जी एच ए, जहां से स्टार्ट की वहां पे खत्म करना, इसको बोलते हैं लूप। चलो अप्लाई करेंगे। आपको चीज याद रहना चाहिए, जो डायरेक्शन हमारी ट्रेसिंग की है उसी डायरेक्शन में करंट रहेगा तो हम उसको निगेटिव लेंगे पोटेंशियल डिफरेंस, और अपोजिट रहेगा तब हम उसको पॉजिटिव लेंगे। चलो तो अब स्टार्ट करें हम ए से जे, कुछ नहीं मिला भाई। अब जे से के की तरफ जा रहे हैं तो यहाँ पे ईएमएफ मिल गया, कितना वोल्ट वाला है, टू वोल्ट वाला, तो ये प्लस है और इधर माइनस है। अगर आप प्लस से माइनस जा रहे हो तो आपको इस टाइप में क्या करना है, निगेटिव लेना है ईएमएफ को, तो हमको मिल गया यहाँ पे माइनस टू। ओके, अब आगे चलो, हमको रेजिस्टेंस मिला है तो हमको I R लेना है, पोटेंशियल डिफरेंस कंपोनेंट। तो यहाँ पे करंट कौन सा है, आई टू, और रेजिस्टेंस कितना है, टू, तो टू आई टू हो गया। तो प्लस लेना है कि माइनस लेना है, ये डायरेक्शन पे डिपेंड है। देखो करंट इधर जा रहा है, करंट के से जे की तरफ जा रहा है और हम जे से के की तरफ जा रहे हैं, तो अपोजिट डायरेक्शन होगी ट्रेसिंग की। तो हम यहाँ पे इसको क्या लेंगे, प्लस लेंगे, प्लस टू आई टू। आपको नहीं आता हूँ किरचॉफ सेकंड लॉ तो आपको ये पूरा numerical खत्म होने तक आपको आ जाएगा। देखो पूरा। अब बच्चों के से एफ के बीच में ना ईएमएफ है ना पोटेंशियल रेजिस्टेंस है, तो यहाँ कुछ भी नहीं रहेगा। अब एफ से जी के बीच में भी कुछ नहीं है, छोड़ दो। अब जी से एच की तरफ चलो, देखो हमारी डायरेक्शन जी से एच की तरफ है और करंट की भी डायरेक्शन सेम है, तो अब ये माइनस आएगा, माइनस कितना है करंट I one और रेजिस्टेंस कितना है वन, तो वन I one बोले तो I one. चलो अब देखो यहाँ ये माइनस है और ये प्लस है। अब ईएमएफ आ गया, हम जा रहे हैं जी से एच की तरफ और ये हो गया माइनस से प्लस, तो लास्ट में प्लस आया ना, तो ये ट्रिक्स याद रख लो, ईएमएफ अब हमको प्लस लेना है, तो प्लस फोर और इक्वल टू क्या होता है, जीरो होता है।
चलो इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे। तो क्या होगा सिंप्लीफाई करेंगे तो पहले हमको बच्चों ये जो है ना कांस्टेंट वैल्यू इसको जीरो के उधर ले जाना है, तो माइनस टू और प्लस फोर कितना हो जाएगा ये प्लस टू, तो हमारा हो गया two I two minus I one plus two is equal to zero. ठीक है, अब क्या करेंगे, टू को इधर रहने दो और ये दोनों टर्म को उधर लेके जाओ, तो माइनस I one उधर जाएगा तो प्लस I one हो जाएगा बच्चों, और ये टू आई टू उधर जाएगा तो माइनस टू आई टू और इज इक्वल टू आपका टू हो गया। पहला इक्वेशन आ गया। अब सेकंड इक्वेशन लाना है आपको, तो सेकंड इक्वेशन लाने के लिए अब हम क्या करेंगे, दूसरे बार हम किरचॉफ सेकंड लॉ अप्लाई करेंगे दूसरे लूप में, तो आप फिर से यहाँ लिख लेंगे बाय किरचॉफ सेकंड लॉ, तो by applying Kirchhoff seconds, Kirchhoff second law in close loop, in close loop कौन सा क्लोज लूप लेंगे बच्चों अब हम, अब देखो आप, मैं यहाँ नाम लिख रहा हूँ, आप देखो कौन सा लूप है वो, A B C D E F K J और ए। देखिए आपको, देखो हम ए से स्टार्ट करेंगे, वापस घूम के ए पे आएँगे। तो चलो यहाँ पे अप्लाई करेंगे हम, अब किस तरह अप्लाई होगा आपको देखना है। तो सबसे पहले ए से हम कहाँ जा रहे हैं, बी की तरफ, तो कुछ भी नहीं है यहाँ पे, बी से सी के बीच में भी कुछ नहीं है, सी टू डी के बीच में एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है। हमारी डायरेक्शन सी से डी है, करंट की डायरेक्शन भी सेम सी टू डी है, इसलिए ये आएगा, क्या आएगा, निगेटिव, सेम डायरेक्शन रही तो। कितना करंट है, तो करंट है हमारा आई, आई बोले तो I one plus I two, तो हमको आई निकालना है, तब भी हम यहाँ पे पहले I one plus I two लेंगे, फिर उसको हम आई निकालेंगे। तो हमारा करंट है भाई I one plus I two, okay, I one plus I two है ये, ओके। और रेजिस्टेंस कितना है हमारा, हाँ कितना है ये, फाइव है, इंटू फाइव। चलो आगे, डी टू ई कुछ नहीं है, ई टू एफ कुछ नहीं है, एफ टू के कुछ नहीं है, अब के टू जे चलो, तो है रेजिस्टेंस यहाँ पे टू ओहम वाला, डायरेक्शन सेम जा रही है बच्चों, देखो इधर ही जा रही है करंट की डायरेक्शन, तो सेम है, तो ये भी माइनस आएगा, कितना है टू, करंट है आई टू। ई एम एफ क्या आएगा बच्चों बताओ, माइनस टू प्लस जा रहे हैं इसलिए प्लस आएगा, कितना है वो प्लस टू और इज इक्वल टू हो गया जीरो। चलो सिंप्लीफाई करो, फाइव से इसको अंदर मल्टीप्लाई करो और ये माइनस साइन को मत बोलना, तो ये होगा minus five I one minus five I two minus twice I two plus two is equal to zero. अब बच्चों बोलो क्या होगा, आप इसको सिंप्लीफाई कर लो, तो हम्म, ये हो जाएगा आपका माइनस फाइव आई वन और ये माइनस फाइव आई टू और माइनस टू आई टू कितना हो जाएगा, minus seven I two plus two is equal to zero. अब क्या करना है, फिर से अपने को माइनस वाले टर्म उधर लेके जाना है बच्चों, और वो प्लस हो जाएँगी, तो क्या होगा, माइनस फाइव आई वन हो जाएँगे तो plus five I one, minus seven I two उधर जाएँगे तो हो जाएगा प्लस सेवन आई टू और इज इक्वल टू आपका टू। ये इक्वेशन बन गया अभी हमारा सेकेंड।
अब सेकेंड इक्वेशन हमारा बन गया। अब बच्चों आपको देखना है कि फर्स्ट इक्वेशन और सेकेंड इक्वेशन में क्या डिफरेंस आपको दिख रहा है। साइमल्टेनियस इक्वेशन बहुत सारे आपने नाइन टेन में सॉल्व किए हैं, बताओ भला यहाँ पे क्या होगा, क्या करना पड़ेगा हमको। इक्वेशन वन और टू को बराबर देखो बच्चों, तो इक्वेशन वन में यहाँ I one है और यहाँ आपको क्या दिख रहा है, फाइव I one दिख रहा है। देखो किस तरह से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं, सिंप्लीफाई कर सकते हैं, बताओ इस तरह से इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे और हमारा आंसर एकदम राइट आएगा बच्चों। बताओ, सोचो थोड़ा सा। यहाँ पे आपको साइमल्टेनियस इक्वेशन याद करना है जो आपने बहुत सारे सॉल्व किए हैं, नाइन टेन में सब आपने सॉल्व किए हैं, वही वाले कंसेप्ट आपको यहाँ लगाने हैं। तो आपके समझ में आ गया बच्चों? यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, यहाँ दिख रहा है आपको I one minus two I two, और यहाँ अगर आप इसको इक्वेशन वन को फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं तो दोनों सेम आएगा और हम दोनों की सब्ट्रैक्शन कर लेंगे तो हमको आंसर मिल जाएगा। चलो तो करेंगे हम इक्वेशन वन को टू से मल्टीप्लाई करें, फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, multiply multiply equation one by five, तो कितना आ जाएगा, five I one minus ten I two minus ten I two is equal to five into two कितना हो गया, ये भी टेन, इक्वेशन आ गया थ्री। अब क्या करेंगे आप, माइनस करेंगे, इक्वेशन टू माइनस थ्री करेंगे, तो इक्वेशन आपका आपको करना है two minus three, two minus equation three. चलो करो तो बच्चों क्या होगा, आपको समझ में आ रहा है कि इक्वेशन को टू माइनस थ्री करेंगे आप तो क्या मिलेगा आपको, ये तो ये हो जाएगा अभी cancel, five I one minus five I one हो गया आपका जीरो हो गया जीरो। अब ये सेवन है तो यहाँ माइनस करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, seven I two plus ten I two हो जाएगा आपका plus seventeen I two, okay is equal to, अब ये हो जाएगा आपका two minus two minus ten, तो टू माइनस टेन कितना हो रहा है आपका माइनस एट। चलो तो आई टू आपका कितना आ जाएगा, आई टू आपका आएगा ये सेवनटीन है डिवाइड में जाएगा माइनस एट अपॉन सेवनटीन, ठीक है। अब आपको I one निकालना है, बाद में दोनों के एडिशन करेंगे तब आपको आई मिलेगा, क्योंकि हमको एक्सटर्नल रेजिस्टेंस का जो करंट है वो आई पूछा है। तो अब कौन से इक्वेशन में पुटअप करेंगे हम, ये इक्वेशन वन में पुटअप कर देंगे सिंपली। तो इक्वेशन वन इम्प्लाइज करो पुटअप बच्चों, तो क्या मिलेगा, I one minus two into जो आई टू है उसके जगह ये आएगा minus eight upon seventeen is equal to two. चलो कितना हो जाएगा ये, ये माइनस माइनस प्लस होगा और उधर जाके फिर माइनस होगा, तो ये I one is equal to two, ये माइनस माइनस प्लस और फिर इधर जाएगा तो फिर से माइनस एट टू जा कितना हो गया बच्चों, सिक्सटीन अपॉन सेवनटीन। चलो इसको सिंप्लीफाई करो, कितना मिलेगा, सेवेंटी टू जा thirty four, thirty four minus sixteen upon seventeen, तो कितना होगा ये, sixteen minus, sir, thirty four minus sixteen करेंगे आप तो कितना मिलेगा बच्चों आपको, एटीन मिलेगा। तो ये हो गया भैया आपका एटीन बाय सेवनटीन, ये हो गया आपका I one. अब आपको क्या करना है, दोनों की एडिशन करना है। आपको टोटल करंट चाहिए ना, तो यहाँ पे आपको लिखना है देयरफॉर, क्या लिखना है आपको, करंट थ्रू एक्सटर्नल रेजिस्टेंस। आप लिखोगे इस तरह, करंट थ्रू एक्सटर्नल रेजिस्टेंस। तो क्या होगा बच्चों, फिर वो I is equal to आपका हो जाएगा I one plus I two. दोनों वैल्यू पुटअप करो, I one कितना है आपके पास, minus eight by seventeen plus I two कितना है आपके पास, सॉरी ये आई टू है आपका, और I one कितना है आपके पास, थोड़ा आगे पीछे हो गया तो कोई फर्क नहीं पड़ता बच्चों, ये आपका आई टू हो गया और I one क्या है आपका एटीन बाय सेवनटीन। दोनों की एडिशन कर दो, बेस सेम है दोनों का तो इंडाइसिस के ऊपर की जो न्यूमरेटर की एडिशन हो जाएँगी, तो माइनस एट प्लस एटीन कितना हो गया, टेन। तो ये हो गया आपका आंसर टेन बाय सेवनटीन। पर यहाँ से इसका यूनिट लिख के आना एम्पियर, ये हो गया आपका फाइनल आंसर। घबराना मत बच्चों, अगला numerical बहुत ही इजी है, है ना। हर आपको पता है रात के बाद सवेरा होता है, तो हर numerical के बाद भी इजी वाला आता है। सारे numerical आपको एग्जाम में हार्ड नहीं आएँगे, कोई हार्ड तो कोई इजी आने वाला है, तो डरना मत। चलो तो गिवन क्या है इस numerical का, when two cells of EMF E1 and E2 are connected in series as to assist each other. अब दोनों को असिस्ट कर रहे हैं, इस तरह वो सीरीज में कनेक्ट है। असिस्ट कर रहे हैं, आपको मालूम है असिस्ट में दोनों की एडिशन होती है, अपोज में दोनों की सब्ट्रैक्शन होती है। तो E1 plus E2, तो ये क्या हो रहा है, एक मेरे को असिस्ट कर रहे हैं। ओके बच्चों, अब आगे क्वेश्चन पढ़ो। अब आगे क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि देयर बैलेंसिंग लेंथ, जब ये असिस्ट कर रहे हैं तब उसकी जो बैलेंसिंग लेंथ है वो कितनी है, तो कितनी है उसकी बैलेंसिंग लेंथ, उसका फॉर्मूला होता है वो एल वन से दिखाते हैं, और वही एल वन आपको दी है थ्री पॉइंट टू मीटर। और व्हेन टू सेल्स, आपको एल वन दी है, ये कंडीशन के लिए मैंने लिखा है यहाँ पे। और when two cells are connected in series so as to oppose each other. अब जब वो अपोज कर रहे हैं, अपोज कर रहे हैं तो बच्चों क्या होता है, वो E one minus E two होता है। ये सिर्फ कंसेप्ट के लिए ये नहीं दिया है बच्चों, ये तो ई एम एफ है, आपको लेंथ दी है। तो इस कंडीशन के लिए जो एल टू लेंथ लेते हैं हम, वो है हमारी जीरो पॉइंट सेवन। तो आपको पूछा क्या है, compare the E M F of two cell. तो E M F of two cell आपको कंपेयर करना है, मतलब E one upon E two आपको बनाना है। तो चलिए, तो फॉर्मूला हमारे पास क्या है, E one upon E two. ये बच्चों आपको पता है पोटेंशियोमीटर की हमने तीन वाले तीन, अ, जो हमने डेरिवेशन देखे थे, डायरेक्ट, इनडायरेक्ट और इंटरनल रेजिस्टेंस वाली, उसमें कहीं सेकंड नंबर है कॉम्बिनेशन मेथड, जिसको हम असिस्ट एंड अपोज मेथड भी बोलते हैं, वही वाला फॉर्मूला है जिसमें कम्युनेंडो एंड डिविडेंडो रूल लगाए थे, L one plus L two upon L one minus L two. अब सिंपली वैल्यू पुटअप कर दो, आपका आंसर आपको मिलने वाला है। देखो कितना ईजी है, three point two plus zero point seven divided by three point two minus zero point seven. चलो सॉल्व करो, तो three point two plus zero point seven कितना हो जाएगा, three point nine divided by three point two में से जीरो पॉइंट सेवन गए, बत्तीस में से सात गए, कितने बचे बच्चों, ट्वेंटी फाइव बच रहे हैं ना, तो ये हो गया आपका टू पॉइंट फाइव। तो पॉइंट पॉइंट भी कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे आप direct thirty nine point point मतलब कैसा कैंसिल होता है बच्चों पता है आपको, ये पॉइंट इधर शिफ्ट करें तो टेन का पावर माइनस वन, इधर शिफ्ट करें तो टेन का पावर माइनस वन, वो कैंसिल होता है। इसलिए मैं बोलता हूँ कि पॉइंट पॉइंट भी कैंसिल हो गया। अब thirty nine by twenty five आपको करना है ये कैलकुलेशन, ये कैलकुलेशन करो, आपको डायरेक्ट यहाँ पे हम आंसर लिखेंगे। कितना आएगा बच्चों कैलकुलेशन, देखो ट्राई करके, थर्टी नाइन बाय, आपको लॉग टेबल से सॉल्व करना है। यहाँ पे ये लॉग टेबल निकालो बच्चों, दोनों के लॉग की आपको क्या करना है, यहाँ पे सब्सट्रैक्शन करना है और फिर उनका क्या करना है, आपको एंटी लॉग देखना है। तो वो आपका आंसर आ जाएगा वन पॉइंट फाइव सिक्स, ठीक है। और ये रेशो है बच्चों E one upon E two का, दो ई एम एफ का रेशो है जिसको यूनिट नहीं देना है आपको यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरह का ये numerical था, देखो कितना आसान numerical है बच्चों। लॉग टेबल से आपको सॉल्व करना है, कंपेयर कर लिया हमने, इस तरह का हमारा ये आंसर आ गया। अब अगला, तो ये चार ही numericals बच्चों इस करंट इलेक्ट्रिसिटी पे आए थे। हम अगले लेक्चर में नेक्स्ट चैप्टर इसका कवर करेंगे।